हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास नाइन्थ के चैप्टर 10.1 का क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर वन है fill in the blanks. तो इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, आप बस video को ध्यान से देखिए। चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे। तो क्वेश्चन नंबर वन है fill in the blanks. First question हमसे पूछा गया है the centre of a circle lies in dash of the circle, exterior interior. तो देखो हमें इसमें बताना है कि ये एक्सटीरियर में लाई करेगा या इंटीरियर में, ठीक है। हमारा सेकंड क्वेश्चन है a point whose distance from the centre of a circle is greater than its radius lies in the dash of the circle. इसमें भी हमें बताना है कि इंटीरियर में लाई करेगा या एक्सटीरियर में लाई करेगा। तो हमारा थर्ड क्वेश्चन है the longest chord of a circle is a dash of the circle. इसमें हमें बताना है कि जो सर्किल की कॉर्ड होती है उसमें जो सबसे लंबी कॉर्ड होती है उसे क्या कहते हैं, तो इसमें ये फिल करना है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है fourth, an arc is a dash when its end are the ends of diameter. यहाँ पर बोलते हैं कि जैसे मान लीजिए जो आर्क लगा हुआ है सर्किल में वो डायामीटर के आखिरी आखिरी पॉइंट है, तो उसे क्या बोलेंगे। तो देखो डायामीटर जो होता है वो सर्किल को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। तो हम इस क्वेश्चन का आंसर करें तब तक आप सोचिए और कमेंट बॉक्स में राइट कीजिए। Segment of a circle is the region between an arc and dash of the circle. इसमें हमें बताना है कि जो सेगमेंट होता है एक तो वो आर्क के बीच में होता है और दूसरा सर्किल के किस पार्ट में होता है, तो वो दूसरे पार्ट का नाम बताना है। तो एक लास्ट क्वेश्चन है a circle divides the plane on which it lies in dash parts. इसमें पूछा गया है कि जो सर्किल होता है वो किसी भी प्लेन को कितने पार्ट में डिवाइड करता है। तो ये जो छह क्वेश्चन है आप इनके आंसर अपने माइंड में सोचिए और कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। तो हम मिलते हैं आंसर की तरफ। तो यहाँ पर बढ़ते हैं हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जो सेंटर होता है सर्किल का वो इंटीरियर में लाई करता है। अब हम अपने सेकंड आंसर की तरफ बढ़ेंगे। इसमें जो पॉइंट होता है किसी भी, अ, सर्किल का अगर रेडियस से ज्यादा दूरी पर है तो वो एक्सटीरियर में चला जाएगा, क्योंकि रेडियस तक हम बाउंड्री पे होते हैं, यानी कि सरकमफ्रेंस पे होते हैं। तो इसका आंसर होगा एक्सटीरियर। जो लॉन्गेस्ट कार्ड होती है किसी भी सर्किल की वो डायामीटर होती है। ऐसा आर्क जो सर्किल के डायामीटर के एंड से बना होता है उसे हम सेमी सर्किल कहते हैं। जो सेगमेंट होता है वो आर्क और कॉर्ड के बीच का रीजन होता है, तो इसका हमारा आंसर होगा द कॉर्ड। एक सर्किल जो होता है वो किसी भी प्लेन को थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है, तो इसका आंसर होगा थ्री। तो ये थे हमारे आज के क्वेश्चंस एक्सरसाइज 10.1 के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के आंसर्स। ओके, तो आप लोग बताइए स्टूडेंट आपको ये क्वेश्चन के आंसर्स कैसे लगे और आपको और किस क्वेश्चंस में प्रॉब्लम होती है कमेंट बॉक्स में जरूर करके बताइए। तो इसी के साथ हम अपने video को एंड करते हैं और video को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. ओके, मिलते हैं अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।